नमस्कार, आप देख रहे हैं madhya pradesh Chhattisgarh न्यूज और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार यादव। खबर दिन भर में आज हम बात करेंगे क्या रही दिन भर की हलचल और क्या रहा madhya pradesh छत्तीसगढ़ में दिन भर में क्या रही बड़ी खबरें। उससे पहले शुरू करेंगे इस वक्त की हेडलाइन हेडलाइन पर। पहली पहली खबर है, madhya pradesh के lalji tandon lalji tandon ने ली राज्यपाल पद की शपथ, प्रदेश के अट्ठाईसवें राज्यपाल बने। छत्तीसगढ़ के जगदलपुर में भारी बारिश से स्कूलों में छुट्टी घोषित। इंदौर में रिटायर्ड सीएसपी सास को बहू ने जमकर पीटा। madhya pradesh के खंडवा, खरगोन और बुरहानपुर जिलों में भारी बारिश। जबलपुर में इक्यावन हजार कावड़ियों से भगवामय हुआ जबलपुर। 526 बाघों के साथ madhya pradesh को मिला स्टेट का दर्जा। देश भर में चालीस हजार किलोमीटर पैदल चलकर दिया कुरीतियों से मुक्त समाज का मंत्र। हाईकोर्ट के आदेश के बावजूद धार विधायक नीना वर्मा ने नहीं दिया हर्जाना। जानिए हर साल बढ़ जाती है किसी शिवलिंग की ऊंचाई। बड़े काम की है मशीन, एक घंटों में बन जाती है हजारों रोटियां। तो <clears throat> नमस्कार, अब अगली खबर की तरफ हम रुख करेंगे। सबसे पहले madhya pradesh की की बात करेंगे, जहां madhya pradesh के मनोनीत राज्यपाल lalji tandon ने आज राज्यपाल के राज्यपाल के रूप में शपथ ली। राज्यपाल में हुए गरिमामय कार्यक्रम में madhya pradesh के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश रवि झा ने श्री टंडन को राज्यपाल के रूप में शपथ दिलाई। lalji tandon madhya pradesh के अट्ठाईसवें राज्यपाल बन गए। आपको बता दें कि lalji tandon आनंदीबेन पटेल की जगह लेंगे। इससे पहले टंडन बिहार के राज्यपाल थे। हाल ही में उन्होंने madhya pradesh के राज्यपाल बनने की घोषणा हुई थी। वहीं रुख करेंगे अगली खबर की तरफ। जगदलपुर में भारी बारिश से स्कूलों में छुट्टी घोषित कर दी गई है। छत्तीसगढ़ के बस्तर में भारी बारिश की वजह से कई स्थानों पर जल भराव की स्थिति पैदा हो गई है। बारिश की वजह से जगदलपुर शहर की कई कॉलोनियों में पानी भर गया है। कई निचले इलाकों में तीन से चार फीट तक पानी भरा हुआ है। शहर के लाल बाग से लगे हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में बुरा हाल है। सड़कों पर पानी भरा होने की वजह से घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। वहीं घरों में काफ़ी परेशानी, घरों में माफ कीजिए, घरों में काफ़ी पानी घुस गया है, जिसके बाद कलेक्टर ने स्कूलों में छुट्टी घोषित कर दी है। वहीं रुख करेंगे अगली खबर की तरफ। इंदौर में रिटायर्ड सीएसपी सास को बहू ने जमकर पीटा। इंदौर में रिटायर्ड सीएसपी रही प्रभा चौहान को उनकी बहू एसआई ने बहन के साथ मिलकर पीटा, जिसके बाद प्रभा चौहान ने जैसे तैसे बचकर वहां से भागी और सौ नंबर पुलिस को पूरी सूचना दी। इसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और उन्हें थाने ले गई, जिसके बाद उन्होंने इलाज के लिए अस्पताल भर्ती कराया गया। प्रभा चौहान ने अपनी बहू पर आरोप लगाया है कि बहू ने मुझे आरोपियों की तरह पीटा है।
और रुख करेंगे अगली खबर की तरफ। madhya pradesh के खंडवा, खरगोन और बुरहानपुर जिले में भारी बारिश हो रही है। madhya pradesh के खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर में भारी बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। खरगोनपुर जिले के झिरनिया क्षेत्र में लगातार बारिश अब भी हो रही है। इससे छोटे बड़े नदी नालों में बाढ़ आ गई है। खेतों में जलभराव की स्थिति बन गई है। खरगोन और खंडवा से संपर्क कट गया है। वहीं दूसरी तरफ मालवा क्षेत्र में पिछले 10 घंटे से लगातार बारिश जारी है। नदी नाले उफान पर हैं। कई घरों में पानी घुस गया है। अग्नि नदी उफान पर आ गई है। वहीं रुक करेंगे अगली खबर की तरफ जो जबलपुर से है। जबलपुर में 51,000 कांवड़ियों से पूरा भगवामय हो चुका है। बम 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 भोले के साथ ग्वारी घाट से नर्मदा जल लेकर 35 किलोमीटर की यात्रा कांवड़ियों ने शुरू कर दी है। इसके दौरान पथ भगवामय हो गया। संस्कार कांवड़ यात्रा ने कांवड़ यात्रा निकाली जा रही है। भक्तों में हर उम्र के लोग शामिल हैं। यह यात्रा कैलाश धाम पहुंचेगी, जहां भोलानाथ भोलेनाथ का अभिषेक कर पौधारोपण किया जाएगा। आपको बता दें कि शहर में कांवड़ यात्रा देखने को मिल रही है। वहीं रुक करेंगे अगली खबर की खबर की तरफ, जो आज टाइगर दिवस भी है। तो madhya pradesh को 526 बाघों के साथ स्टेट टाइगर का दर्जा मिला है। madhya pradesh को एक बार फिर से फर्स्ट टाइगर डे का दर्जा मिला है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 2019 के मौके पर जारी रिपोर्ट के अनुसार देश में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ बाघ हैं और इनमें सबसे ज़्यादा 526 बाघ madhya pradesh में हैं। 524 बाघ के साथ कर्नाटक दूसरे स्थान पर है और 442 बाघ के साथ उत्तराखंड तीसरे स्थान पर है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस पर madhya pradesh को मिले इस दर्जे से सभी बहुत खुश हैं। madhya pradesh के टाइगर रिजर्व एरिया में बाघों के संरक्षण के लिए लगातार काम किया जा रहा है। देश भर में चालीस हजार किलोमीटर चलकर दिया कुरीतियों से मुक्त समाज का मंत्र। अगली खबर की तरफ बढ़ेंगे। इंदौर में पली बढ़ी श्वेतांबर जैन समाज की इंदिरा सुड़ावा साध्वी आदर्श ज्योति बन गई। पिछले बयालीस सालों से कुरीतियों से मुक्त समाज का मंत्र दे रही हैं। अपने साधु जीवन में देश भर में चालीस हजार किलोमीटर पैदल चलने के दौरान उन्होंने प्रथा, पर्दा प्रथा, दहेज प्रथा, मृत्यु भोज के साथ कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ जन जागृति अभियान चलाया है। उनके हर आयोजन में हजारों लोगों को इन कुरीतियों से मुक्त कराने के लिए संकल्प दिलाया गया। इस दौरान उन्होंने आठ साल तक तमिलनाडु में रहकर वहां के गांव शहर में घर घर पहुंचकर लोगों को समझाया। इसके साथ इसके साथ उन्होंने संघ में दक्षिण ज्योति की उपाधि से भी सम्मानित किया गया। आपको बता दें कि महावीर भवन इमली बाजार में चतुर्थ मास कर रही साध्वी आदर्श ज्योति का इंदौर से पुराना नाता है। वे यहाँ पली बड़ी और शिक्षित भी हुई हैं।
रुक करेंगे अगली खबर की तरफ। हाईकोर्ट के आदेश के बावजूद धार की विधायक नीना वर्मा ने हर्जाना नहीं भरा है। धार की विधायक नीना वर्मा ने हाईकोर्ट के आदेश के बावजूद कोर्ट में हर्जाने की रकम नहीं जमा की है। यह रकम नीना वर्मा के खिलाफ चुनाव याचिका दायर करने वाले करने वाले को मिलने वाली थी। पैसा नहीं मिला तो याचिकाकर्ता ने दोबारा याचिका दायर करते हुए ब्याज के साथ रकम दिलाने की गुहार लगाई। धार के निवासी सुरेश चंद्र भंडारी ने चुनाव याचिका दायर करते हुए 2013 में हुए विधायक वर्मा के निर्वाचन को शून्य घोषित करने की मांग की थी। उनका कहना था कि नीना वर्मा ने नामांकन फॉर्म में कई जानकारियां नहीं दी या गलत दी थी। हाईकोर्ट ने 20 नवंबर 2017 को याचिका स्वीकार करते हुए वर्मा का निर्वाचन शून्य घोषित कर दिया था। आपको बता दें कि कोर्ट ने नीना वर्मा को यह आदेश दिया था कि वे याचिकाकर्ता को वकील फीस के दस हजार रुपये और उसके साथ खर्चे के तौर पर अदा करें। हर साल बढ़ रुख करेंगे अगली खबर की तरफ। हर साल बढ़ जाती है शिवलिंग की ऊंचाई। छत्तीसगढ़ के राज्य के कई अनूठे रहस्य से भरा पड़ा है। सावन के महीने में आज हम आपको छत्तीसगढ़ के एक ऐसे रहस्यमय शिवलिंग के बारे में बता रहे हैं जिससे जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। छत्तीसगढ़ के गरियाबंद जिले के मरौंदा गांव में घने जंगलों के बीच एक अनूठा शिवलिंग है जिसके बारे में मान्यता है कि यह स्वयं सुभू है। यह शिवलिंग भूतेश्वर नाथ से नाम से प्रसिद्ध है। पूरे विश्व का यह एकमात्र शिवलिंग है जिसकी लंबाई अपने आप बढ़ती जा रही है। इस समय यह भूस्थल से लगभग 18 फीट ऊंची है और परिधि में 20 फीट है। यहाँ के शिवलिंग का को लेकर एक दिलचस्प लोक कथा भी है। कथा के मुताबिक बहुत साल पहले जब जमींदारी प्रथा चल रही थी तब परांगांव के रहने वाले शोभा सिंह नाम के जमींदार यहाँ पर खेतीबाड़ी किया करते थे। एक दिन जब शोभा सिंह शाम को अपने खेत में गए तब उन्होंने खेत के पास एक विशेष अनुकम अनुकंपा टीले से सांड के चिल्लाने और शेर के दहाड़ने की आवाज़ सुनी। वे तुरंत वापस आ गए और ये बात गांव वालों को बताई। इस बार ग्राम ग्रामवासियों ने सांड और शेर की आसपास खोज की, लेकिन दूर दूर तक उन, उनको ना शेर मिला और ना ही सांड। तभी से टीले के प्रति लोगों की श्रद्धा बढ़ने लगी। लोग इसकी पूजा शिवलिंग के रूप में करने लगे। बड़े वहीं रुख करेंगे अगली खबर की तरफ। बड़े काम की यह मशीन एक घंटे में बन जाती है जिससे हजारों रोटियां। गुरु सिंह सभा दयाल बंद को सुसज्जित और सुविधाजनक किया जा रहा है। इसी के चलते इसकी किचन को आधुनिक करने की पहल की गई। संगत को सुविधा देने रोटियों बनाने रोटी मेकर मशीन लगाई गई। नौ लाख रुपए की यह मशीन सिर्फ एक घंटे में तीन हजार रोटियां बना बना सकेगी। साथ ही अब 24 घंटे तक एकजुट होकर तैयार कर, तैयारी करने में श्रम भी बचेगा। इसके संगत को सुविधा और आराम मिल सकेगी। इससे पहले लंगर के लिए संगत अपने अपने स्तर पर सेवा देती। लंगर की तैयारी भी सभी एकजुट होकर 24 घंटे से पहले तैयारियों में जुट जाते हैं।
इसमें विशेषकर रोटियां बनाने में सबसे ज़्यादा मेहनत लगती थी, लेकिन अब आसानी से काम हो जाएगा। तो आपने देखा कि madhya pradesh और छत्तीसगढ़ में दिन भर की क्या खबरें रहीं और और भी madhya pradesh की खबरें देखने के लिए हमारा रोज़ शाम को देखिए न्यूज़ दिन भर में और हमको दीजिए इजाज़त। नमस्कार।